हेलो गाइस, मैं हूं अंजू मित्तल। आप सभी को मेरा राम राम। आप देख रहे हैं Bindu food factory. Bindu food factory में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी लाई हूँ जो कि सबकी फेवरेट है। आज हम बनाएंगे pizza dough, जो कि मेरी आजमाई हुई रेसिपी है। सबसे पहले हम लेंगे maida. Maida को हम इस हिसाब से मेज़रमेंट करेंगे, अगर हमारा मेज़रमेंट अच्छा होगा तो रिज़ल्ट भी अच्छा आएगा। ये टोटल हमने 250 ग्राम maida ली है और नाप के हिसाब से ये पाँच चमचे maida हो गई है। ये एक चमचा maida हम बाद में यूज़ करेंगे। ये सूखा दूध का पाउडर है, ये 20 ग्राम है। इससे टेक्सचर बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम ऐड करेंगे दो चम्मच चीनी के। अब इसमें जाएगी एक चम्मच नमक, इंस्टेंट ईस्ट दो चम्मच ताज़ा, या फिर आप का ईस्ट पुराना हो तो तीन टीस्पून भी यूज़ कर सकती हैं, क्योंकि वो अपना इन्फेक्टिवनेस खो देता है। जितना ज़्यादा पड़ा रहता है उतना ज़्यादा ही अपना इन्फेक्टिवनेस खो देता है। अब हम ड्राई ingredients को मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें तेल डालेंगे, यानी कि रिफाइंड तेल। कोई भी तेल ले सकती हैं आप। थ्री टीस्पून यानी कि तीन चम्मच इसे भी मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम गूंदेंगे। इसे गूंदने के लिए हमें चाहिए पानी। पानी का भी हम मेज़रमेंट करेंगे। तीन चमचे पानी को हम गर्म करेंगे। पानी का नाप सही होगा तो, या यूँ कहिए कि पानी का मेजरमेंट सही होगा, आटा हम परफेक्ट गूंद पाएंगे। तोल के हिसाब से पानी 150 ग्राम है, 150 ग्राम। याद रखिए, पानी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इस तरह होना चाहिए कि आप अपनी उंगली डुबा सकती हो और आपको जलन भी ना हो रही हो। अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म पानी ले लेंगी तो ईस्ट जो है वो कड़वा हो जाएगा और टेस्ट जो है वो बिल्कुल ही अच्छा नहीं आएगा। यहाँ पर हम एग्जैक्ट 150 ग्राम पानी का यूज़ करेंगे। इसे नीड करने में पानी डालते जाएंगे और नीड करते जाएंगे। इस तरह से हमने मैदे की कंसिस्टेंसी ऐसे पतली रखनी है। इसमें पानी डालते जाएंगे और इसको नीड करते जाएंगे। इसको हमने ये देखो, इसके अंदर पानी को रुमाएंगे। अब इसको अच्छे से गूंथेंगे और ये देखो ऐसे, हाँ, इस तरह से हमने इसको पाँच छः मिनट के लिए इसको ऐसे ही घुमाना है। अब इसको हम पानी का हाथ लगाकर तीस मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। तीस मिनट के लिए इसको ढककर रख देंगे। तीस मिनट हो गए हैं। इस तरह सुपरफिस पर maida छिड़केंगे, यानी कि खुश्क फ्लोर छिड़केंगे। इसके ऊपर डो रखेंगे। याद रखें, डो को इसके ऊपर रख लेने के बाद हम इसे अच्छे से गूंदेंगे। जितना ज़्यादा आप डो को गूंदेंगी उतना ही ज़्यादा परफेक्ट बनेगा। इस तरह हल्के हाथों से पाँच छः मिनट अच्छे से गूंदें। नरम नरम हाथों से याद रखिए, इतना गूंदना है कि हाथों पे चिपकना बंद हो जाए। इस तरह से सॉफ्ट सा डो हमारा तैयार हो जाए। एक बड़ा सा बर्तन है, इसको हम ग्रिल करेंगे। इसमें थोड़ा तेल लगा देंगे। इसमें डो को रखेंगे, इसके ऊपर भी ऑयल लगा देंगे और ढक देंगे। सर्दियां हो तो इसे छः सात घंटे रख कर छोड़ दें। गर्मी का मौसम हो तो एक घंटा काफ़ी है और बीच का मौसम हो तो तीन चार घंटे लगते हैं इसे राइस होने में। डो हमारा तैयार है। इसके तैयार होने की निशानी ये है कि इसके ऊपर हाथ से हल्का सा इसे प्रेस कर देंगे, प्रेस कर देंगे, ये ऊपर आ जाएगा। इस तरह करके जूम करके दिखाया है मैंने, इसे हल्का सा प्रेस किया, ये ऊपर आ गया। ये डो हमारा बिल्कुल तैयार है। आप देख सकती हैं डो हमारा डबल हो चुका है। छः सात घंटे लगे इसे तैयार होने में। किसी भी pizza में यूज़ करने के लिए रेडी है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। जो ये टिप्स आपको दिए हैं उसे फॉलो करें, बहुत ही ज़बरदस्त आपका pizza बनेगा। आप ओवन में बनाएं या पैन में बनाएं। रेस्पी अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। आप सभी को मेरा राम राम जी। Thank you so much, take care.